गुड बॉर्निंग फ्रेंड्स आज हम कक्षाती स्री पर्यावरण में पाट 13 हमारी सवेदनाओं की साजेदार के बारे में पढ़ेंगे देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति दिखाई दे रहा है वो शायद अंदा है वो किताब छू कर पढ़ने की कोशिश कर रहा है अब इसी के बारे में हम किताब में जानेंगे आईए मेरा नाम सीमा है तिक्सी कक्षा में पढ़ती हूँ मुझे इसकुल से आकर घर के लोगों से बाते करना अच्छा लगता है वे मेरी बातों से सबसे ज़्यादा खुश होते हैं बहुत बच्चों के आदत होती है कि वो इसकुल में कुछ भी क्रेटिव होता है कुछ भी सिखाया जाता है पढ़ाया जाता है वो घर आकर बताते हैं अपने माता पिता को भाय बहन को उसी तरह सीमान भी अपनी कक्षा में जो भी होता है वो घर पर आके अपने माता पिता को बताती है और बाकी घर के लोग भी उसकी बाते सुनकar खुश होते हैं पहली तो है मेरी दादी वे उच्चुक रहती है मेरी बाते सुनने को वे मेरे इसकुल से लोटने का इंतजार करती रहती है वे बूड़ी है और उनकी कमर में दर्द भी रहता है दादी उचा सुनती है और उने लिखता भी कम है देखिए उसकी दादी है वो उसके आने का इंतजारी करती रहती कि वो कब आएगी और अपनी बाते बताएगी रोज सुबह पापा उनको अकबार जोर जोर से पढ़कर सुनाते है दादी अपना सारा काम खूद करती है उनकी कोई मदद करने की कोशिश करे तो वे नाराज हो जाती है वो अपना कारी खूद करना पसंद करती है कोई की मदद नहीं लेती है दादी को सबजी काटने का बहुत शोगे कहती है आजकल के बच्चे जानते ही नहीं कि सबजी केसे काटी जाती है दुसरे हैं मेरे रवी भाईया रवी भाईया हमारे साथ ही रहते हैं मैं उन्हें रवी भाईया कहती हूँ और वे मेरे पापा मम्मी को कहते हैं भहिया भाबी हमारा क्या रिस्ता है मैं नहीं जानती पर वे हैं मेरे प्यारे भहिया वे मेरे प्रशनों का उत्तर देने के लिए सदेव ततपर रहते हैं हमेशा वो कोई भी प्रशन करती है तो उसके रवी भहिया उसके प्रशनों का उत देने केलिए त्यार रहते हैं। कभी नहीं कहां बाद में बताऊंगा यानि वो उसकी बातों को कभी तालते नहीं। रवी भीया कॉलेज में पढ़ते हैं। कॉलेज के विद्दार्ती उनकी बहुत इज़्जत करते हैं। रवी भईया को संगे सुनने, नाटकों में भाग लेने, दोस्तों के साथ गुमने, बाते करने का बहुत शोक है, वे मस्त मोला है, वे खुद हसते हसाते भी हैं, सोचिए और बताईए, आपके घर में कोन-कोन रहते हैं, ये आपको सोचना है और बताना है, घर के प्रतेक व् विशेशताए भी आपको लिखना है और बताना है, सिमा के भाई की बात, मेरे भईया जब घर के बाहर जाते हैं, तब एक सफे चड़ी ले जाते हैं, उनको घर में गुमते देख कोई कह नहीं सकता कि उन्हें दिखता नहीं है, यानि वो जो रवी भईया हैं, उसके उन्ह दिखाई नहीं रेता है, वो मेसूस करने के लिए अपने हाथ में एक छड़ी रखते हैं, तक कि वो मेसूस कर सके कि वो कहां से इकल रहे हैं, और उन्हें देख कर कोई कह नहीं सकता कि वो देख नहीं सकते हैं, वे अपने सब काम स्वयम करना चाते हैं, यदि कोई उनकी मर उनसे कॉलेज की किताबे ले जाते हैं और कुछ दिन बाद किताबों के साथ उन्हें टेप दे जाते हैं यानि वो जो किताबे ले जाते हैं उसका रिकॉर्डिंग करके वापिस उसका टेप में रिकॉर्ड करके उसे रवी भीया को यानि रवी नाम को सिमा की भाई रवी को दे जाते हैं, क्योंकि उसे दिखाई नहीं रेता है, वह सुन सके और पढ़ सके और जान सके, रवी भहिया टेप पर ही उन किताबों को सुन लेते हैं, बहिया के पास मोटे कागच की कई किताबे हैं, जिनमें बहुत सारे उब्रे बिन्दु है, पर वे उंगलिया फेर कर महसूस करते हैं क्या लिखा हुआ है ठीक है भाईया को छेड़ने के लिए कभी-कभी उनकी छड़ी की जगह बदल देती हूं वे परेशान तो होते हैं पर नाराज नहीं वे उनकी प्यारी सीमा जो ठेरी मतलब वो उनकी लाडली है इसलिए वो उनकी चिलाते नहीं मैं अभी दरवाजे पर पहुची ही थी कि भाईया बोल उटे क्यों सीमा बहुत खुश हो भाईया मुझे ही नहीं घर के सभी लोगों को उनकी हाट से पहचान लेते हैं अक्षर यह भी भाप लेते हैं कि मैं खुश हूँ या ना खुश भाईया आखिर मैं फुटबॉल टीम में उसकी दादी को अकबार जोर जोर से पढ़कर सुनाते हैं तुम बड़ी उम्र वाले लोगों की केसे मदद करते हो तो मैं अपने दादा दादी की मंदिर जाना जाता हूँ और उन्हें समाचार पत्र पढ़कर सुनाता हूँ जब कोई व्यक्ति बुड़ा हो जाता है तब आपको क्या-क्या तकलिफे हो सकती है काजिय गती से नहीं कर पाते दुन्दला दिखाई देता है जल्दी से ठक जाते हैं उसी प्रकार यदि आपको कुछ लगता है तो आप अपने हिसाब सभी लिख सकते हैं रवीब भीया पिना देखे कई सारी बाते कैसे जान जाते हैं रवी भीया आहाट सुनकर सारी बाते जान जाते हैं आपको कभी छड़ी की जुरुत पड़ी है कब हां एक बार मेरा पेर मौच खा गया तब आप सोच सकते हैं कि आपको छड़ी की जुरुत कब पड़ सकती है हां जब हम बुडे हो जाएं या दुर्गटना वश सरीर कमजोर हो जाएं तब हम उन लोगों की मदद केसे कर सकते हैं जिने दिखता नहीं है उन्हें सडक पार करा सकते हैं अकबार पढ़ कर सुना सकते हैं मंदिर ले जा सकते हैं आदी पार्ट एक कंप्लिट हो गया है अब पार्ट टू हम आगे पढ़ेंगे थेंक्यू क्यान देडिवार नहें कर सकते हैं यहाएं…" झाल झाल